नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल पर। और अब हम बात करने वाले हैं एसबीआई के रिक्रूटमेंट में, जहां पर जो पोस्ट खुली है उनके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूं कि आपको दो वीडियो और देखने हैं। एक आपने देखा होगा प्रसार भारती रिक्रूटमेंट जो था डीडी किसान में, है ना, इसकी लास्ट डेट 20 जनवरी है, आपको इसको भर लेना है, ठीक है। और इससे भी पहले मैंने एक वीडियो डाला हुआ है रक्षा मंत्रालय का, जिसमें सब डिविजनल ऑफिसर और क्या कहते हैं टाइपिंग और ट्रांसलेटर की जो जॉब खुली है, टोटल 97 पोस्ट हैं, उनको देख लीजिए, उनको भर लीजिए। तो ये वीडियो भी आपको मिल जाएगा इसी चैनल पे। आप देखेंगे जब यही थंबनेल है जो सामने दिख रहा है ना, यही थंबनेल मिलेगा एक, इसको भी देखिएगा और एक प्रसार भारती वाले को भी देखिएगा, ठीक है। लास्ट डेट मैंने दोनों की बता के रखी है। और अब हम बात करते हैं एसबीआई की भर्ती के बारे में, ठीक है। अब सुनेंगे, आगे चलेंगे। देखिए भाई, तो जैसा कि मैंने कहा, इसकी लास्ट डेट सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि 13 जनवरी इसकी लास्ट डेट है 2022 में, ठीक है। और आज हम जब बात कर रहे हैं, इस वीडियो को बना रहे हैं, तो 8 जनवरी है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं, सुनते हैं फटाफट से अगली चीज़ें। तो जैसा कि आपको पता है कि आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है भाई S B I dot co dot in पर, और वहाँ जाकर के इसका आधिकारिक नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है, है ना, और उसे एक बार ज़रूर से ज़रूर पढ़ना है, ये आपको ज़रूर करना है, ठीक है। बता दूं कि आवेदन प्रक्रिया जो है वो 24 दिसंबर से ऑलरेडी स्टार्ट है, ठीक है। तो आपको मालूम है कि कहाँ जाएगा। और टोटल जो रिक्त हैं, है ना, 15 पद हैं जो रिक्त हैं, इनको भरना है इससे अधिसूचना से, और 13 जनवरी इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। अब देखिए जो बड़ी पोस्ट है उनके बारे में बताता हूँ, जैसे कि चीफ मैनेजर यानी कंपनी सेक्रेटरी, यानी कंपनी सेक्रेटरी में जो चीफ मैनेजर है उसके लिए एक पोस्ट है। ये बड़ी पोस्टों के बारे में बता रहा हूँ, जो छोटी है उनके बारे में भी नहीं बता रहा हूँ। मैनेजर जो है प्रोडक्ट्स का, एसएमई प्रोडक्ट्स का, वो इसके लिए एक पद है, और D Y manager chartered accountant उसके लिए एक पद है, ठीक है। तो और इनकी उम्र भी देख लीजिए, क्योंकि चीफ मैनेजर की उम्र जो है मैक्सिमम 45 साल है, मैनेजर की उम्र मैक्सिमम 35 साल है, और जो डी वाई मैनेजर है, डिप्टी मैनेजर है, उसकी अधिकतम उम्र 35 साल होगी, ठीक है। इससे ऊपर के ये लोग नहीं होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब सैलरी की भी बात कर लेते हैं। चीफ मैनेजर की जो सैलरी पड़ेगी वो लगभग नब्बे हज़ार होगी, मैनेजर की जो है वो लगभग अस्सी हज़ार हो रही है, और डिप्टी मैनेजर की जो है वो सत्तर हज़ार के आसपास हो रही है। तो नब्बे, अस्सी, सत्तर आप देख ही रहे हैं, ठीक है। इस तरह से इनकी सैलरी है। कहाँ जाना है आपको मैं बता देता हूँ, bank dot S B I careers के माध्यम से आपको ऑनलाइन आवेदन मिल जाएगा। वहाँ जाना, अपने आप आपको मालूम चल जाएगा कि कौन एलिजिबल है कौन नहीं है, क्लियर है, है ना। तो उससे भी पहले आप जा कर के नोटिफिकेशन डाउनलोड करें, उसे एक बार पढ़ें। नोटिफिकेशन देखिए कोई भी कितना भी बताए, है ना, मैं भी कितना ही क्यों ना बता रहा हूँ, लेकिन नोटिफिकेशन एक बार खुद से पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हाँ, इनकेस अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता तो आप उससे पूछ सकते हो, ठीक है। आपको मेरा काम है आप तक जानकारी पहुंचाना, जानकारी मिलने के बाद आपको तुरंत उसमें एक्शन करना है, ठीक है, तुरंत चीज़ें करना है। गाइड मैं कर रहा हूँ आपको, आप उस काम को करिए। तो आपको मैं सब बता रहा हूँ, आपको वेबसाइट भी दे दी, सब दे दी। अब थोड़ा सा मैंने पढ़ने के लिए कहा है आपको, आपको चेक ही क्या करना होगा उसमें। ज़्यादा से ज़्यादा आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखोगे, अपनी एज देखोगे, एज भी मैंने बता दी, सैलरी मैंने बता दी, आपको कुछ नहीं देखना, बस एक बार पढ़ना है, आपको क्रॉस चेक करना है, ठीक है, कि हाँ भाई ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें सर ने बताई, ऐसी ऐसी चीज़ें इसमें मिल रही हैं, ठीक है, ये ओके है, अब मैं इसे भर सकता हूँ, समझ गए। तो ये क्रॉस चेक भी होता है और खुद से भी एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ मैंने पढ़ लिया है, मैं इसे देख सकता हूँ, अब मैं इसे भर सकता हूँ, समझ गए आप, ठीक है। तो यही बस जानकारी आपको देनी थी और मैंने आपको दो और दे दी भैया, डिफेंस मिनिस्ट्री में भी खुली हुई उनको भी देखिएगा, प्रसार भारती डीडी किसान में भी खुली उनको भी देखिएगा, और एसबीआई में जो खुली उसको भी देखिएगा। इसके बाद एक और वीडियो डाल रहा हूँ उसको भी देखिएगा। तो मैं आपको क्या करने वाला हूँ दोस्तों, हर तरह की जानकारी यूं ही प्रोवाइड करता रहूँगा, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप बस मुझसे जुड़े रहें इसी चैनल के थ्रू, ठीक है। तो तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।